यूपीटट 2021 की परिख्षा साखुसल आयोजेत करने के संदर में मंत्रियों से ले करके अधिकारियों तक खुद ही अपनी पीट थपता पाने के बावजूद भी अभी तक यूपीटट 2021 की परिख्षा पर सवाल बने हुए हैं। आरोप है कि वर्ष 2017 की यूपीटट की परिख्षा हू बहू रिपीट कर दे गई है वर्ष 2021 की परिख्षा में। ना भूले। इसक्रिन पर आप एक आर्टिकल देख पार हूँगे। उन्होंने आरोप को गलत बताया है। ये कोई बड़ी बात में है कि जब प्रशन रिपीट हो। लेकिन जब एक ही प्रशन पत्र के लगबग 60-70% प्रशनों को आप रिपीट कर दें तो सवाल उठना लाजमी है। सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं कि जब यूपीटट 2021 की परिख्षा 28 नॉमर को इस्थगित की गई थी पेपर लिग की वज़े से तो फिर ये मामले प्रकास में आ रहे थे कि दूसरे राज़े से पेपर सेट कराय जागा ताकि इस बार कोई ऐसा मामला देखने को ना दो महीने का वक्त सचीव परिख्षा नियमक प्रादिकारी कारयला द्वारा लिया गया परिख्षा कराने के संदर में क्या दो महीने से आप कॉपी पेश्ट में ही समय व्यतित कर रहे थे क्या दो महीने में डेर्स और नए प्रशनों को सेट नहीं किया जा सकता था आयोग के द्वारा ये लगतार प्रयास किया जाता है कि कोई भी प्रश्ण विवादित ना हो इस वज़ा से वो कोशिस करते हैं कि जो किसी दूसरे राज्य में या फिर दूसरे आयोग में प्रश्ण पूछे गए हैं इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड उसी प्रश्णों को वो हूब नीय सिंगल बेंच में इसको अभियर्थियों ने चैलेंज किया था जहां से अभियर्थियों को दो अंक कॉमन दिये गया थे उसके बाद से आपको याद होगा वर्श 2017 में रिजवान अंसारी बनाम उत्तर पृधेश मामले में यह मामला सुप्रीम कोर्ट में भी गया था वहां से अभियर्थियों को एक अंक common अंक दिया गया था मानने सुप्रीम कोट के द्वारा तो जब आप जान रहें कि ये प्रशनपत्र पहले से ही इतनी ज़्यादा विवादित थी प्रशनों के उत्तर को ले करके और उसी प्रशनपत्र को आप रिपीट कर रहे हैं आप पर सवाल चिन उठना लाजमी है एक तो आप प्रशनों को हूबहू दे रहे हैं उपर से विवादित प्रशनों को दे रहे हैं PNP के द्वारा आयोजित की गई यूपीट की परिक्षा चाहें किसी भी वर्स की हो आप उठा करके देखेंगे तो इनका एंसर की लगतार मानने कोर्ट में चैलेंज होता ही होता है आखिर ऐसे प्रशन क्यों सेट किये जाते हैं ताकि बार बर अब यर्थी इस मामले को लेकर के कोर्ट में जाएं निश्ची तोर पर ये सभी चीजे रुखनी चाहिए ये से देखते हैं कमेंट करके जरूर बताईगा और ऐसे ही मातुपून अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आपका दिन शूब हो